तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और हम भी बिल्कुल बढ़िया हैं। तो चलिए, आज क्या है कि हम लोग गए थे हॉस्पिटल और मेरे देवरानी के बच्चों की थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी तो वो एडमिट थे तो उनको देखने गए थे। वहाँ पे देखिए गाय ने डस्टबिन का जो ढक्कन होता है वो फंसा लिया था गले में, तो घूम रही थी इसी तरीके से और ये मारती भी बहुत थी तो कोई निकाल नहीं पा रहा था, तो बड़ी मुश्किल से किसी ने रोटी खिला के जब मुश्किल से निकाल पाया था, लेकिन निकाल लिया था। और जब हम लोग वापस आ रहे थे तो बच्चों को भूख लग रही थी, तो फिर इन लोगों ने यहाँ पे एक चाट का ठेला दिख गया, तो पानी पूरी वगैरह और चाट आट खाई, मोमोज़ खाए, जो भी जिसको खाना था खाया। और ये वाकई में बहुत अच्छा मतलब टेस्ट था इसका। अब मुझे तो नहीं पता कि ये कौन है, कहाँ का है, क्योंकि हम लोग तो रास्ते ही में थे और रास्ते में ये दिख गया था, यहाँ पे बाज़ार लगा हुआ था, ये कोई छोटा सा गांव था, लेकिन बहुत अच्छा टेस्ट था। और तो बस ये हम लोग खाएंगे और बच्चों के साथ जाओ तो ये होता ही है, ऐसा होता होता ही नहीं है कि अगर बच्चों के साथ जा रहे हैं तो कहीं कुछ खाएं पिए ना। और संयोग का तो हमेशा ही ऐसा होता है और <laughs> पता नहीं क्यों ड्राइवर ऐसा करता है कि वो कहेगा कि आगे खिलाएंगे, आगे खिलाएंगे, ऐसे कर करके वो गाड़ी रोकता ही नहीं है और घर पहुंचा देता है। तो उसने यही कह दिया था कि ये ड्राइवर सब ऐसे ही क्यों होते हैं। तो फिर उस ड्राइवर को लगा कि नहीं, <laughs> तो फिर उसने रोक दी, कहने लगा ठीक है चलो। और पहले तो वो इनको घुमा रहा था ऐसे कि थोड़ी देर में आगे बहुत अच्छी मिलेगी, आगे बहुत अच्छी मिलेगी। फिर इसके बाद उसने जैसे तैसे करके एक जगह रोक दी। और ड्राइवर को ज़्यादा पता होता है कहाँ का टेस्ट अच्छा है कहाँ का नहीं, क्योंकि आते जाते रहते। और ये थोड़ा सा मैंने रास्ते का व्यू जो है लिया था, तो क्योंकि मैंने अंदर से लिया था तो शीशा जो है बंद था, बंद शीशे से ही लिया था, तो ये साफ़ नहीं आया है। और फसल अभी कुछ कट गई है, कुछ खड़ी है, मतलब ऐसे ही है। और पानी बरसा था तो कुछ जगह जगह पानी भी भरा हुआ था। और ये फिर उसके सुबह मतलब दूसरे दिन का वीडियो है। अब मैं आ गई थी अपना असली, मतलब जैसे होली की छुट्टियाँ चल रही थी ना, तो ये जो है होली के पहले वाले वीडियो है, क्योंकि फिर होली की वीडियो आ गए तो वो पहले डाल दिए। और फिर ये चिप्स जो है होली के पहले ही बन गई थी मेरी, तो ये चिप्स बना रही हूँ मैं। और फ़िलहाल तो आलू के चिप्स ही बनाए थे, क्योंकि मौसम हमारे यहाँ भी हो रहा है बहुत गड़बड़, कभी आंधी कभी पानी। और अभी देखिए परसों बहुत तेज़ पानी बरसा और बहुत तेज़ आंधी वगैरह आई, तो ये चिप्स वगैरह है जो अच्छी खासी धूप हो तभी मज़ा आता है। तो जब मैंने ये बनाए थे तब तो निकल रही थी, लेकिन अभी फिर से बादल हो रहे हैं। और मुझे आलू के पापड़ और चावल के सूजी के, मतलब मैं सोच रही थी कि बना लूँ, लेकिन मौसम ऐसे ही हो रहा है। और एक चीज़ और है, मेरे यहाँ कोई खाता नहीं है। अभी जब नए नए बनेंगे ना तो दो तीन दिन तो खाएंगे, फिर इसके बाद बस वो ऐसे ही रखे रहेंगे, फिर नहीं खाएगा कोई।
तो इस चक्कर में मैं फिर सोचती हूँ कि इतना मतलब वो करो, अकेले होके और ये सब। खाना किसी को है नहीं, दो चार दिन खाना है तो बस थोड़ी थोड़ी सी बना लेंगे, दो चार दिन के लिए हो जाएँगे और इसके बाद इन लोगों का मन भर जाएगा। तो ये संयोग उठ गए थे और अभी इनकी भी छुट्टियाँ चल रही हैं, होली का छुट्टियाँ थी। तो इनको तो आपको पता ही है कि हर काम करना है, तो इनको भी करना था। और ये जो चिप्स वाली वो है मशीन, ये इतनी शार्प थी कि मतलब इसका जो एक कैप आती है उसमें आलू फंसा के वो किया जाता है। और मैं यही समझा रही थी इन लोगों को, मतलब ये कह रहे थे मैं करूँगा मैं करूँगा, तो मैं बस ये समझा रही थी कि इसको ऐसे घिसना है और मेरी नज़र हट गई और मेरा हाथ कट गया। तो ये होता है, मतलब इतनी शार्प थी, पता नहीं कैसी थी वो, पुरानी मशीनें ही ज़्यादा अच्छी होती थी, उसमें कुछ नहीं होता था, लेकिन इसमें बहुत जल्दी मतलब नज़र हटी या ध्यान हटा और ये बिल्कुल ऐसे कट जाती है। और ये देखिए बॉयल होने के लिए चढ़ा दिया, तो कुछ दो इतने इतने ही मैंने दो बार बनाए थे, उसमें नमक डाला था, और एक बार बना लिए थे इतने ही, उसमें नमक नहीं डाला था, तो वो व्रत के हो गए। तो बस चिप्स मेरे बन चुके हैं, मतलब बॉयल हो गए थे, तो मैं छत पे ले आई थी और ये बिछा के, और बच्चे घर पे हैं तो ये फैला देंगे जब तक मैं दूसरा उबल जाएगा तो वो लेके आ जाऊँगी। तो ऐसे करके हम लोगों ने बना लिए थे। और इनको तो शौक़ होता ही है, आपको पता ही है कि हर हर काम करना होता है, तो मैंने और इन्हें लगा दिया था कि लो करो भैया, तो ये खुश होकर कर रहे थे क्योंकि इनको बहुत मज़ा आ रहा था। और मैं भी थी यहाँ पे, तो मैं भी फैल मतलब फैलवा दूँगी, मदद कर दूँगी, नहीं तो ये पता चला तो पूरी दोपहर एक एक करके बैठे रहेंगे। और <laughs> लोगों को बस, और इनका क्या होता है कि ये दोनों साथ होते हैं तो दो चार मिनट ही मुश्किल से कटेंगे इनके शांति से, और इसके बाद बस इनकी लड़ाई चालू हो जाएगी। और इतनी मतलब लड़ाई हो, लड़ाइयाँ होती हैं दोनों की कि मतलब मैं तो सुलझा ही नहीं पाती हूँ। फिर जब देख लेते हैं वो कि अब बिल्कुल ख़तरा है और अब पिट जाएँगे, तभी थोड़ी बहुत शांत होंगे तो होंगे, नहीं तो वो शांत नहीं होते हैं और बस लड़ाई इनकी चालू रहती है। तो ये इन लोगों का हमारे घर में मतलब ऐसा नहीं है मेरे ही बच्चे हैं वो, खैर होते तो सभी हैं, और हम लोग भी जब छोटे थे तो लड़ते थे, लेकिन अब समझ में आता है कि <laughs> मतलब कितना मुश्किल होता है ये सब। और ये चीज़ें फिर बाद में खैर कुछ ही दिनों की होती हैं, फिर इसके बाद समय है निकलता जाता है और ये फिर सब सोचने के लिए रह जाता है कि कैसे लड़ते थे, कैसे क्या करते थे। ऐसे तो हम लोगों का भी था, पहले जब साथ में होते हैं तो एक दूसरे को समझो फूटी आँखों नहीं देखते हैं। कहते हैं ना कि एक दूसरे को फूटी आँखों नहीं देख, देखना चाहते। और जब नहीं होते हैं तो फिर यही दिन हमें याद आते हैं कि हम लोग कैसे रहते थे। तो बस वही है लोगों का, लेकिन फिर भी मुझे भी ऐसा लगता है कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं, लड़ते हैं और बहन भाई तो लड़ते ही हैं आपस में, हम भी लड़ते थे, लेकिन जब हमें झेलना पड़ता है ना इन लोगों को तो फिर हमें ये सब याद नहीं रहता है उस टाइम पे। उस टाइम पे तो ऐसे लगता है कि हे भगवान, ये क्या है, कैसी औलाद है। <laughs> मतलब चौबीस घंटे जब तक ये सो नहीं जाएँगे, हमारे यहाँ दोनों जे लड़ते ही रहेंगे मतलब बहुत ज़्यादा लड़ते हैं। और जब पता नहीं कब पहले लड़ेंगे और अब जब मैं, हम, मैं आ जाऊँगी या मुझे गुस्सा आ जाएगा, मैं डांट दूँगी या कुछ हो जाएगा, उसके बाद दोनों इतने प्यार से रहेंगे दो चार मिनट, उसके बाद फिर जो होगा तो तो ये चलता है इन लोगों का। और मैं भी साथ में फैला रही हूँ क्योंकि मुझे पता है अगर मैं यहाँ से नीचे गई और इतने में इनकी लड़ने की आवाज़ें आने लगेंगी। और इनका पता नहीं क्या है, एक ने अगर कुछ कहा तो दूसरा तो उसमें हाँ कह ही नहीं सकता है, वो उसको ज़रूर कट करेगा उसकी बात को, बस वही लड़ाई हो जाती है। <laughs> तो और ऐसे ही मेरे यहाँ खाने पे भी होता है, जैसे हम लोग चार हैं तो जो गुनगुन को खाना होता है वो संयोग नहीं खाएगा और जो उनके पापा को खाना होता है ये दोनों नहीं खाएँगे। मेरा क्या है, मैं तो कुछ भी खा लूँगी और ना भी खाऊं तो भी कोई बात नहीं है, सब चल जाता है। लेकिन इन तीनों का मतलब उसमें क्या होता है कि देखो इन तीनों ने अपना अपना बता दिया, करना मुझे है, मुझे लगता है कि भैया एडजस्ट कर लो आपस में, तीन तीन चीज़ें तो नहीं बनाऊँगी। तो ये मेरे घर की क्या, हर घर की यही मुझे लगता है कहानी होती होगी कि एक को जो करना है वो दूसरे को नहीं करना है और एडजस्ट तो करना जानते ही नहीं हैं आपस में। तो ये देखिए हमारे चिप्स बन चुके हैं और इसके बाद मैं आपको भून के भी दिखा दूँगी। तो ये देखिए मैंने भून भी दिए हैं, बढ़िया फ्राई कर दिए हैं। थोड़ा सा आ, वो हो गया था, तेल गरम ज़्यादा हो गया था। और ये देखिए ये इनकी गुल्लक निकल आई है संयोग की, क्योंकि इन्होंने अपने पापा की बाइक की पीछे वाली जो लाइट होती है वो तोड़ दी है, बल्ला मार दिया था। तो अब वो डांट रहे थे तो उनको दे रहा है अपने गुल्लक से पैसे लाइट डलवाने के लिए। कह रहा था कि मैं दे दूँगा और मेरी गलती है इसलिए मैं अपनी गुल्लक से पैसे दे रहा हूँ। और शकल आप देखिए कि उसकी कैसी हो गई है, मतलब अपना पैसा तो अपना है, भले ही वो है तो ये कहाँ से लाए थे। उसके बाद देखिए ये इतने से उसके बचे हैं एक हज़ार देने के बाद, तो अब अपना दोबारा से भर देगा।
तो आप मतलब इनकी चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई थी जब इन्हें इतने पैसे मतलब अपने देने पड़े। मतलब इन लोगों को इतने से से अपने अपना अपना दिखता है। और खैर उन्होंने वापस कर दिए थे उसके पैसे तो अब ये अपनी खुशी खुशी गुल्लक में डाल रहा है। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताएँ कमेंट में। बाय बाय दोस्तों।